हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आ गए हैं वार्षिक परीक्षा सत्र 2022-23 के लिए कक्षा पाँचवीं के विषय पर्यावरण माध्यम हिंदी का रहेगा पेपर, ठीक है। पूरा इस वीडियो में हम आपको सॉल्यूशन सेट बताने वाले हैं, तो पूरे प्रश्नों को देख के जाइएगा। और यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके टोटल इसमें 24 प्रश्न रहेंगे, आपका 60 अंक का पूरा पेपर आने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए, ये सब आपको भरना पता ही होगा। यहाँ पर शाला का नाम लिखना होता है, डाइस कोड लिखना होता है और परीक्षा केंद्र का नाम, ये सब आपको शिक्षक भरवा देते हैं वहीं पर। और यहाँ पर आपको अनुक्रमांक लिखना होता है। इस तरीके से आपको ने भरा होगा, आपको पता होगा। चलिए मैं आपको सभी प्रश्न बताता हूँ, साथ ही उत्तर बताता हूँ पूरे आपके किस प्रकार से क्वेश्चन पेपर आता है, ठीक है। चलिए देखिए, मूल्यांकनकर्ता के उपयोग होती है, इसमें आपको क्वेश्चन नहीं करना है, बाकी जो है इसमें शिक्षक करेंगे। आपको बस यहाँ पर अपना रोल नंबर भरना है और यहाँ पर शाला का नाम वगैरह ये सब लिख देना है, ठीक है। परीक्षा का दिनांक यानी सत्ताईस तारीख को आपका जो पेपर होने वाला है, ठीक है, यहाँ पर वही आपको डाल देना है। तो चलिए हम शुरू करते हैं, पूरे प्रश्नों के उत्तर आपको बताते हैं। आपको ढाई घंटे का समय आपको पेपर में मिलता है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले आपके एक से लेकर दस तक के आपके बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे, यानी वैकल्पिक प्रश्न होंगे। इसमें आपको सही उत्तर आपको टिक करके इसमें लिखना होगा उत्तर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जानवर अपनी गर्दन आसपास घुमा सकता है, ठीक है। इसमें से कौन सा ऐसा गर्दन है जो अपनी गर्दन को पूरा घुमा सकता है? तो आप सबको पता होगा, पढ़ा होगा आपने, उल्लू ऐसा एक पक्षी है जो अपनी गर्दन को पूरा यहाँ पर ऐसे घुमा सकता है, ठीक है। तो इसमें आपको उल्लू लिख देना है यहाँ पर, ठीक है, उल्लू ऐसे आपको लिख देना है, ठीक है। मैंने आपको उत्तर यहाँ पर लिख भी दिए हैं, जैसे कि यहाँ पर देखिए आपको, लेकिन जो आपको दिया जाता है पेपर में इस स्थान पर लिखना होता है, ठीक है। यहाँ पर लिख देंगे आप उल्लू ऐसे, ठीक है, ये ऐसा लिखना होता है आपको, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है, इंसान को ग्लूकोज तब चढ़ाया जाता है जब ग्लूकोज तब चढ़ाया जाता है जब बुखार आता है, खून की कमी हो जाती है, शरीर में ऊर्जा कम हो जाती है या अजीर्ण हो जाता है। तो आपको पता है जब हमारे शरीर में ऊर्जा कम हो जाती है, ऊर्जा मतलब होता है कि किसी कार्य को करने के लिए हमारे शरीर में जो एनर्जी होती है, ऊर्जा होती है, वो कम हो जाती है, ठीक है, तो तब ग्लूकोज दिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें शरीर में ऊर्जा कम हो जाती है, सी ऑप्शन आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको इसमें सी लिख देना है, ठीक है, जैसे कि उत्तर यहाँ पर लिखा हुआ है। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न देखते हैं, किस समूह के बीजों को अंकुरित करके खाया जा सकता है, ठीक है। तो इसमें देखिए कौन से ऐसे समूह है जिसमें अंकुरित करके उन्हें खाया जा सकता है, तो आपको पता ही होगा, ठीक है। इसमें देखिए सेम है, अरहर, उड़द है, चना, मूंग, मटर, ठीक है। तो सभी ऑप्शंस आप पढ़ लीजिए, जो करेक्ट आंसर है मैं आपको बता देता हूँ कि जो इसमें देखिए चना है, मूंग है, मटर, ठीक है, इसको खाया जाता है, ठीक है, अंकुरित करके। तो इसमें बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, चना, मूंग, अरहर। यहाँ पर आपको इसमें लिख देना है, ठीक है। मैंने आपको आंसर यहाँ पर दिए दिए हैं, लेकिन आप लोग को यहाँ पर पेपर में लिखना होगा जो आपको पेपर मिलेगा, क्योंकि वहीं पर आपको उसमें लिखना होता है, ठीक है। चौथा प्रश्न देखिए, निम्न में से किस जल स्रोत से पीने का शुद्ध पानी प्राप्त नहीं होता है? तो पीने का शुद्ध पानी किससे प्राप्त नहीं होता है? तो झरना है, गांव के किनारे का तालाब है, या ट्यूबवेल है, या कुआं। तो आपको पता है कि गांव के किनारे का जो तालाब है वहाँ पर काफ़ी सारी गंदगी होती है और वहाँ पर इसलिए यहाँ पर पीने का पानी से प्राप्त नहीं होगा। बाकी कुआं से तो प्राप्त हो जाता है, ट्यूबवेल यानी जो बोर वेल्स होते हैं उनसे प्राप्त हो जाता है। तो इसमें डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें। तो इसमें डी आपको लिख देना है और इसको पूरा उतार देना है यहाँ पर गाँव के किनारे, ऐसे आपको लिखना होता है, ठीक है। आप लोग जानते ही होंगे किनारे का तालाब, ठीक है। उसके बाद देखिए अंडा उबालते समय यदि पानी में नमक डाल दिया जाए तो क्या होगा? तो देखिए अंडा उबालते समय यदि पानी में नमक डाल दिया जाता है, ठीक है, जैसे आप इस पर अंडा उबाल रहे हैं किसी भी बर्तन में, वो पानी उसमें भरा हुआ है ऐसे ऐसे, ठीक है, और आप उसको उबाल रहे उसमें आपने उसमें डाल दिया, ठीक है, तो क्या होगा? देखिए अंडा पानी में नीचे बैठ जाएगा, अंडा जल्दी से उबल जाएगा, अंडा फट जाएगा या पानी थोड़ा ऊपर तैरने लगेगा, पानी से ऊपर तैरने लगेगा। इसमें डी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये वाला हो जाएगा, क्योंकि आपका जो अंडा है उसमें ये ऐसा रहता है और जैसे ही आप नमक डालेंगे तो जो सॉल्यूशन है, ठीक है, वो विलयन है, उसकी सांद्रता बढ़ जाएगी, ठीक है, जो विलयन है उसकी सांद्रता बढ़ जाती है, जिसके कारण जो वाटर का मूवमेंट है वो जो अंडे से बाहर की तरफ हो जाएगा, जिसकी वजह से उसका वजन कम हो जाएगा। उसके बाद देखिए अगला देखते हैं, यहाँ पर देखिए एक प्रकार से आपको पोस्टर दिया गया है। इस पोस्टर में से आपको क्या करना है, सभी उस पोस्टर्स को देख लेना है और इसमें देखिए किसके बारे में बताया जा रहा है कि ये सभी आपको देखिए मलेरिया, डेंगू, चिकुनगुनिया हो सकता है, सावधान सावधान, क्या आप मच्छरों को दावत दे रहे हैं? तो उसके बाद देखिए आसपास का पानी इकट्ठा जमा ना होने दें, गड्ढों को भर दें, ठीक है, पानी के बर्तन, टंकी, कूलर को साफ करें, हर हफ्ते सुखाएं, मच्छरदानी का इस्तेमाल करें, गड्ढों में भरे पानी पर मिट्टी का तेल छिड़कें। तो ये सब देखिए इसको आपको पढ़ने के बाद देखिए यहाँ पर उक्त चित्र को देखें और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर आपको देना है। छः से दस तक के जो प्रश्न है इसी के आधार पर हैं। तो देखिए प्रश्न छः है जो आपका, गड्ढों में भरे पानी में मिट्टी तेल छिड़कने से मच्छरों की संख्या बढ़ जाती है, मच्छरों की संख्या घट जाती है, मच्छर काटना बंद कर देते हैं, केवल बीमारी फैलाने वाले मच्छर मर जाते हैं। तो इसमें देखिए जो है क्या होगा, मिट्टी तेल छिड़कने से क्या होगा, जो मच्छर है उनकी संख्या घट जाएगी, ठीक है। तो इसमें आपका ये वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा, मच्छरों की संख्या घट जाती है, ठीक है, ये वाला इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न है, उक्त क्षेत्र में पानी के फैलने से क्या क्या हो रहा है, ठीक है, तो इनसे मच्छर भी पनपेंगे, आसपास गंदी फैलेगी, उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। तो इसमें सभी कथन सत्य हो जाएंगे, ठीक है, सभी सही है, क्योंकि पानी की बर्बादी तो हो ही रही है, साथ ही मच्छर भी पनपेंगे। यहाँ कहीं पर गड्ढे में इकट्ठा हो गया पानी तो वहाँ पर मच्छरों के जो लार्वा हैं वो पनप जाते हैं, जिससे मच्छर उत्पन्न होते हैं। उसके बाद देखिए अगला है, हैंडपम्प से निकलने वाले अतिरिक्त पानी का सदुपयोग किया जा सकता है। किससे उपयोग किया जाता है? बगीचे में प्रयोग करके, सोक पिट में डालकर वैसा ही बहने दिया जाए, नाली में बहा दिया जाए, तो बगीचे में उपयोग करके। इसमें ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा आपका। इसमें आपको लिख देना है ये वाला, ठीक है। उसके बाद देखिए मच्छरों की संख्या में कमी होगी यदि, कैसे कमी होगी? आसपास पानी इकट्ठा ना होने दें, गड्ढों को भर दें, ये सही है, बिल्कुल सही है। पानी के बर्तन, टंकी, कूलर को साफ रखें, ये भी सही है। गड्ढों में भरे पानी में मिट्टी तेल को छिड़क दें, सभी सही हैं, ठीक है। तो उपयुक्त सभी कथन सत्य हैं, सभी सही हैं, क्योंकि यदि सभी हम करेंगे तभी मच्छर नहीं पनपेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए दसवां क्वेश्चन है, मच्छरों के काटने से कौन सा रोग हो सकता है? तो मच्छरों के काटने से डेंगू होता है, चिकनगुनिया हो सकता है, मलेरिया हो सकता है, सभी उत्तर हो सकता है। इसमें डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें उपरोक्त सभी हो जाएंगे। उसके बाद देखिए लघुत्तरीय प्रश्न आपके पूछे जाएंगे पेपर में, ग्यारह से लेकर बीस तक के जो प्रश्न हैं वो लघुत्तरीय होंगे, ठीक है। ये आपके तीन तीन नंबर वाले प्रश्न होंगे। तो देखिए इसमें प्रश्न देखिए, आप अपना स्वयं का म्यूजियम बनाना चाहते हैं, म्यूजियम में रखी जाने वाली कोई दो चीज़ों के नाम लिखो। तो इसका उत्तर आप कैसे लिखेंगे? तो देखिए आपको उसमें डैश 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 करके खाली स्थान दिया जाएगा, लेकिन मैं आपको डायरेक्ट उत्तर बता रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए पुराने सिक्के, पुराने चित्र, ये इससे आप बना सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न देखते हैं, यदि आप अंतरिक्ष में हैं तो आप आपके बाल किस प्रकार रहेंगे? तो आपको पता है कि अंतरिक्ष में यदि हम हैं तो हमारे बाल खड़े हो जाएंगे, क्योंकि वहाँ पर ग्रेविटी यानी गुरुत्वाकर्षण नहीं होता है, जिसके कारण बाल जो हैं ऊपर की तरफ खड़े हो जाते हैं। उसके बाद देखिए पेट्रोल पर डीजल से चलने वाले वाहनों से कौन सा प्रदूषण होता है? तो वायु प्रदूषण होता है। वायु यानी जो उनसे धुआं निकलता है, आपने देखा होगा जो मोटर गाड़ी वाहन होते हैं उनके साइलेंसर से जो धुआं निकलता है, ठीक है, ऐसे धुआं निकलता है, उससे क्या होगा, वायु प्रदूषित होती है, वायु प्रदूषित होती है। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, यदि अचानक भूकंप आ जाए और आप घर के अंदर ही फंस जाओ तो क्या करोगे? तो देखिए इसका आंसर है किसी मजबूत टेबल के नीचे बैठेंगे, दूसरा है दीवारों के कोने में खड़े हो जाएंगे, ठीक है। तो ये दो उपाय हैं जो आप कर सकते हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन देखिए, ठंड के सीजन में हाथ से फूंक मार फूंक मार कर क्या करते हैं? हाथों को गर्म करते हैं, ठीक है, और भुने हुए आलू खाद्य पदार्थों को ठंडा करते हैं। कोई तीन खेलों के नाम लिखो जो आपने जो आप खेलते हैं उसमें खेल सामग्री की आवश्यकता पड़ती है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखिए, तो देखिए क्रिकेट, हॉकी, शतरंज, ये तीन खेल हैं, ठीक है, ये हैं और ये आप खेलते होंगे। यदि आप अपने हिसाब से लिखना चाहते हैं तो अपने जो भी आप खेलते हैं अपने स्थानीय खेल वगैरह वो लिख सकते हैं। और खेल सामग्री की आवश्यकता पड़ती है क्या? जी हाँ, ठीक है, तो इसमें हाँ पड़ती है, क्योंकि क्रिकेट खेलने के लिए आपको क्या है, खेल सामग्री चाहिए होगी, बॉल चाहिए होगी और जो बैट चाहिए होगा, ठीक है। झूम खेती में बीजों को कौन से तरीके से बोया जाता है? इसमें देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह है, तो झूम खेती में बीजों को छिटक कर बोया जाता है। उसके बाद देखिए मध्य प्रदेश को सोया राज्य क्यों कहते हैं? सोया मतलब होता है सोयाबीन, ठीक है, तो मध्य प्रदेश में सोयाबीन जो है सबसे ज़्यादा उगता है, ठीक है। सोयाबीन की जो खेती है बहुत ज़्यादा उगती है, मतलब बहुत ज़्यादा उत्पन्न होता है, इसलिए इसको सोया राज्य कहते हैं। सोयाबीन की फसल सर्वाधिक होती है, इसलिए इसे सोया राज्य कहा जाता है। उसके बाद देखिए खरपतवार को ज़मीन में क्यों दबा दबाया जाना चाहिए? तो देखिए खरपतवार को ज़मीन में दबा जाने से वह नष्ट हो जाती है, ज़मीन उपजाऊ भी बनती है, ठीक है, ये कारण है। उसके बाद बीसवां क्वेश्चन देखिए कि किसे आदिवासियों का साझा बैंक कहा जाता है? तो जंगलों को आदिवासियों का साझा बैंक कहा जाता है। इस प्रकार से आपके बीस प्रश्न हो जाते हैं। अब देखिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है जो आपके पाँच नंबर के होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए तो ये प्रश्न हो जाएगा इक्कीसवां क्वेश्चन है, पशुओं को पालने से कौन कौन से लाभ होते हैं? तो देखिए पशुओं को पालने से निम्नलिखित लाभ होते हैं। यहाँ पर देखिए उत्तर है, यहाँ पर उत्तर डाल के लिखेंगे। पशुओं से दूध, मांस आदि खाद्य पदार्थ प्राप्त होते हैं, ठीक है, और कृषि कार्य के लिए खाद प्राप्त होती है, कृषि कार्य में जुताई, सामान ढुलाई में सहायता प्राप्त होती है। पशुओं से ऊन चमड़ा प्राप्त होता है जो दैनिक जीवन के लिए, दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए सहायक है। तो इस प्रकार से पशुओं को पालने के लाभ हो जाते हैं। अगला देखिए प्रश्न बाईस है, डॉक्टर किस यंत्र के द्वारा हमारे हृदय की धड़कनों को मापता है? क्या ऐसा कोई भी माध्यम है जिससे हम अपने हृदय की धड़कनों को सुन सकते हैं? तो देखिए डॉक्टर स्टेथोस्कोप की सहायता से हमारे हृदय की धड़कनों को मापता है, ठीक है। जो आपने देखा हो ना, वो कान में लगा लेते हैं और हमारे यहाँ पर हृदय पे लगा के धड़कन को मापते हैं। जब आप कभी बीमार होते हैं तो देखते हैं ना, वो चेक करते हैं। तो हम किसी भी, हम भी किसी पाइप या पन्ने से के रोल के माध्यम से अपने हृदय की धड़कनों को सुन सकते हैं, ठीक है। तो आप बना सकते हैं। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, ऐसे किसी, ऐसे किन्हीं पांच तरीकों के बारे में लिखिए जिससे पेट्रोल एवं डीजल की बचत हो सकती है। आप सबको पता है कि पेट्रोल डीजल बहुत ही ज़्यादा खपत उपयोग हो रही है, बहुत ज़्यादा जनसंख्या बढ़ गई है। तो देखिए अधिक से अधिक सार्वजनिक वाहनों का उपयोग किया जाना चाहिए। सार्वजनिक वाहन जो होते हैं, जैसे कि हम अपना खुद का वाहन उपयोग ना करें, सार्वजनिक जैसे, जैसे बस हैं और जैसे हम बस से जाएँ, ऑटो से जाएँ, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि जितने ज़्यादा लोग उसमें पहुँच जाएंगे तो जिससे क्या है कि हम जो ईंधन है वो एक ही बार लगेगा, बस में एक ही बार लगेगा और पहुंच जाएंगे सभी लोग ऐसे, ठीक है। लाल बत्ती जलाने पर वाहनों को बंद कर देना चाहिए, जैसे कि ट्रैफिक हो जाता है तो रुक जाते हैं ना वाहन, तो हमें बंद कर देना चाहिए। सौर ऊर्जा आदि से चलने वाले वाहनों का प्रयोग करना चाहिए, जैसे कि आप इलेक्ट्रिक बाइक्स वगैरह आ गई हैं, इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ जो लाइट से चलती हैं, ठीक है, और मतलब बैटरी से चलती हैं। साइकिल साइकिल रिक्शा का अधिक से अधिक प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। तो बैटरी ऊर्जा से चलने वाले वाहनों का उपयोग, ये सभी कुछ है यहाँ पर ऐसे तरीके हैं जिनसे हम क्या कर सकते हैं, पेट्रोल की डीजल की बचत कर सकते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, फोर्टीन नहीं ट्वेंटी फोर है, ठीक है, लास्ट वाला है चौबीस, क्वेश्चन नंबर चौबीस। निम्नलिखित में नक्शे पर दर्शाने हेतु संकेत बनाइए, ठीक है। तो आपको क्या करना है, कच्ची सड़क बताना है, कैसे बनती है कच्ची सड़क, तो ऐसे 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 बना देना है आपको दो, ठीक है, ऐसे कच्ची सड़क बनती है, यहाँ पर बनी हुई है ऐसी, ठीक है। उसको देखिए स्कूल कैसे बनता है, तो स्कूल आप बना सकते हैं। स्कूल में क्या करना है आपको, ऐसे ऐसे स्कूल बना सकते हैं और उसमें क्या है यहाँ पर लिख सकते हैं स्कूल का नाम वगैरह सब लिख सकते हैं, ऐसे आप बना सकते हैं जैसे कि इसमें बना हुआ है। उसके बाद जंगल, जंगल में क्या कर सकते हैं, पेड़ दर्शा सकते हैं, ऐसे ऐसे पेड़ बना सकते हैं, कई सारे पेड़ बना सकते हैं, ये जंगल दर्शा देंगे। गांव में भी घर बना सकते हैं। तालाब में इस प्रकार से आप तालाब को दर्शा सकते हैं कि ये तालाब हो गया, ठीक है, ऐसे तालाब आप बना सकते हैं। तो इस प्रकार से आपके सभी क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए, इस पेपर को करके जाइएगा, डेफिनेटली आपके अच्छे नंबर आएंगे यदि सभी प्रश्नों को आप कर लेते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि ऐसी वीडियो और चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नीचे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा आपको, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.